मैं नामीका, मेरी किजिन में आज से भी का स्वागत है आज मैं आलो और फौर्ट की रेश भी लेगर आई हूँ इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेश्टी होता है इसे बच्चे बड़े सभी पसंद करते हैं इसे हम कभी भी एशनेक्स में या बच्चों का बर्डे पार्टी हो या कोई किटी पार्टी हो फटा-फट फ्रेश फ्रेश घर में बना के तयार करते हैं तो फ्रेंड्स वीडियो को आप लाट तक देखिए अगर आज की मेरी ये वेफोर्स की रेश पी आपको अच्छी रगे तो मेरी चैनल को लाइक कीजिए शब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कॉमेंट करना मत भूलिए तो चलिए हम इसे बनाना सुरू करते हैं वेफोर्स बनाने के लिए हमने मेरियम साइज के चाड़ को आलू लिए हैं आलू मेरियम साइज का हो तो इसका वेफोर अच्छे से बनता है अब हम एक पीलर की मदद से इसे पील करेंगे तो आपके पास जीस तरह का पीलर हो उससे पील कर लिए बहुत आसानी से हो जाता है हमने आलू को अच्छे से चिलका हटा लिया है अब हम इस आलू को एक बॉल में पानी लेंगे और उसमें डाल देंगे यह बात बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आलू काले पढ़ने लगते हैं फिर वेफोर अपना देखने में अच्छा नहीं लगता है तो हम आलू चीलेंगे और फटाक से एक बॉल में पानी लेके डाल देंगे तो चलिए हम बाकी का भी आलू चीलके पानी में डाल लेते हैं हमने सभी आलू के चीलके हटा के पानी वाले बॉल में डाल रखा है अब हम एक दुसरा बॉल लेंगे और उसमें भी पा इसे चीप्स काटर लेंगे यानि कि वेफोर काटर मार्केट में अलग अलग तरीके के आ रहे हैं आपके पास जो भी है वो ले लीजिए जिसे प्रैक्टिस से वो तो चाकू से भी काट लेता है पर इससे इजी बनता है तो अब हम एक आलू लेंगे और ऐसे इसे चीप्स काटते जाएंगे तो आप देख सकते हैं कितना पतला पतला अपना वेफोर्स कट रहा है यानि कि बिल्कुल ट्रांस्प्रेंट दीख रहा है हम नीचे अंगली डाल रहे हैं तो आपको दीखता होगा बस हम ऐसे ही तरफी वेफोर्स को पानी में काट लेंगे कि आपको प्रैक्टिस नहीं है तो शाउधानी से काटिए क्योंकि वेफोर्स कटर्स बहुत सार्फ होता है तो वहां के थोड़ा साफ को शाउधानी बड़तमे की ज़रूरत है तो चलिए हम सभी पोटेटोस को काट लेते हैं हमने सभी पोटेटोस काट लिए हैं आपको फिर इससे बिखा वे रहे हूं एक ताम पतली पतली इसलाइस में काटा है हमने अब हम इसे फांसे दस मिनट तक पानी में ही छोड़ देंगे जिसका एक्स्ट्रा एक्स्टार्च जो है और निकल जाएगा फिर हम इसे चान के भी काएंगे आपको दस मिनट हो चुके हैं आलू स आपके पास कोई भी कॉटिन कपड़ा हो तो इस पे फैला दीजिए अब हम इसे 10 मिनाट तक पंखा में सुखने के लिए रख देंगे हमने वेफोर्स को पंखे के नीचे सुखा लिया है आपको दिखा देते हूं यह बिल्कुल फडारा हो चुका है बिल्कुल पानी नहीं है आपको जल्दी है तो कपड़े को ऐसे लीजिए और ऐसे प्रेस करते हुए सुखा लीजिए पर हमने इसे 10 मिनाट ताइम दिया पंख पर देखे लिए रख लिया है एक फर्ष डाल के हम आपको दिखाते हैं तो आप देख सकते हैं अपनी तेल से अच्छी सी वबल सा रहे है तेल अच्छे से गरम हो चुका है अब हम इसी में बागी के वेफोर्स डाल देगे एक मड़़ में इतना आ सकेगा हम उतना वेफोर दालेंगे और अच्छे से प्राइब करेंगे ध्यान रहे हमें मेरियम ख्रेम पीन ही इसे सेखना है ना तेज पर सेखेंगे ना कम पर और इसे हम चलाते हुए तीन से चार मिनट तक सेखेंगे आप देख सकते हैं हमने वेफर्ष को दोनों शायर से चलाते हुए फ्राइब किया है एक दम यह बिल्कुल पतला सा हो गया है और फ्राइब ही हो गया है अब हम इसे चमज की मदद से तेरहा करते हुए ऐसे निकाल लेंगे अब हम इसी तेल में बाकी के वेफर्ष प्राइब करेंगे एक साथ में हम थोड़ा थोड़ा वेफर्ष डालते जाएंगे और चलाते हुए करेंगे जहान रहें अपना मेरियम रखना है क्योंकि कच्छा वेफर्ष परता है तो तेल संदा हो जाता है तेल हम इसे उलट इलटके शेंक नहींगे तो प्रेंग हमें चारे वेफर्ष को ऐसे ही प्ताई कर लिया है आप देख सकते हैं कि तो बढ़िया आपने करारी वेफर्ष तैयार हुई है और बनाना कितना आसान है वह भी आपने देख लिया हमने सभी वेफर्ष तैयार कर लिया अब जलिए हम इसमें थोड़ा सा मशाला मिक्स कर लेते हैं तो हम इसकी दोस्ते बॉल में क्लास्फर कर लेंगे क्योंकि एक श्ट्रा तेल जो है वाले वाल में थोड़ा सा निकला रहता है अब यह अपना प्रेश वेफर्ष सेयार हुआ इसके ऊपर हम डालेंगे हलका अचा नमक क्योंकि वेफर्ष में हलका नमक ही अच्छा लगता है आप ज्यादा डालने की कोशिश मत किजिए गा और यहां पी हम डाल रहे हैं ब्लाइक पेपर जिसे हमने कोटली आ है और थोड़ा चटपटा लगे इसके लिए लाल मिर्च अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसे एसकीप कर दीजिए और हम इस बॉल को ऐस आप देख सकते हैं आवाज सुन जिए कितनी कडारी अपनी भड़की दनी वेफोर्स से आज हुई है जैसे हमें मसाला को मिक्स कर लेना है आप सुन सकते हैं कितनी बढ़्यां आवाज आ रही है एक वेफोर्स मैं आपको तोड़के भी खा देती हूं यह देखिए ऐसे हम अगर मसलते हैं तो चूड़ा चूड़ा हो जा रहा है तो इस वेफोर्स की रेश्पी को आप भी जूरू ट्राइक कीजिए और मेरी सेनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए धन्यवाद